हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो हम करने जा रहे हैं ज्योग्राफी के चैप्टर, यानी ज्योग्राफी जो भूगोल है ये अत्यंत महत्वपूर्ण चैप्टर होने वाला है, क्योंकि इसमें हम भूगोल के विषय में बहुत ही विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे। चलिए देखते हैं हमारा आज टॉपिक क्या है। संसाधनों का संरक्षण। कहते हैं संसाधन जो है हमारे लिए एक जो है नेचर का दिया हुआ वरदान है। अगर हम संसाधनों के संरक्षण न करें तो हो सकता है कि आने वाला समय में हम उन सभी संसाधनों से अनभिज्ञ हो जाएंगे जो हमें अभी फ़िलहाल मिले हुए हैं। तो इसलिए संसाधन का संरक्षण करना अत्यंत महत्वपूर्ण है। ये आपको मैं साफ बता दूं कि ये संसाधन जो है बनने में लाखों करोड़ों साल लग जाते हैं। तो इन संसाधनों का जो है विवेकपूर्ण उपयोग करना, कहते हैं यही समझदारी रहता है। लेकिन इंसानों के गतिविधियों के कारण, इंसानों के विवेक विवेकहीन उपयोग के कारण ये संसाधन जो है अब बहुत ही सीमित मात्रा में हमारे पास उपलब्ध है। तो संसाधनों का संरक्षण करना अत्यंत महत्वपूर्ण है, नहीं तो कुछ वर्षों के बाद आप ये देखिएगा कि ये संसाधन जो है हमारे पास उपलब्ध नहीं होगा। ठीक है, और आने वाले समय में हम इसको जो है कहानियों में ही पढ़ेंगे। ये बहुत बड़ी जो है आने वाले समय के लिए जो एक बहुत ही बड़ी चुनौती रहेगा। तो इसलिए संसाधनों का संरक्षण करना अत्यंत महत्वपूर्ण है। कहते हैं घटते संसाधनों की दुनिया में यह परम आवश्यक है कि खनिज संसाधनों का जो है न्याय संगत उपयोग वर्तमान पीढ़ी द्वारा किया जाए। यानी जो पीढ़ियाँ अभी चल रही है उनको जो है विवेकपूर्ण उपयोग करने की आवश्यकता है, ताकि भावी पीढ़ी भी प्राकृतिक उपहारों से वंचित न हो जाए। इसलिए संसाधनों की उपलब्धियों के जो है पूर्ण सुरक्षा अति आवश्यक है। इसलिए संसाधनों का जो है सुरक्षित करना काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो इसी विषय में जो है हम आज चर्चा करेंगे कि संसाधनों का संरक्षण किस प्रकार करना चाहिए जो कि आने वाले पीढ़ियों के लिए ये एक सुरक्षित उपहार के रूप में रहे। तो कहते हैं खनिज संसाधनों संरक्षण निम्नलिखित जो है युक्ति संगत उपायों द्वारा संभव है। तो पहला तो यहाँ पर हमारे समक्ष आता है पुनरुद्धार। देखिए पुनरुद्धार क्या है, कहते हैं जहाँ तक संभव हो सभी प्रकार के प्रयास किया जाना चाहिए जिससे विभिन्न खनिज का जो है पुनरुद्धार हो सके। पुनरुद्धार होना बहुत ज़रूरी है। अगर पुनरुद्धार नहीं हुआ तो वो खनिज जो है अपने विलुप्त होने की जो है अंतिम सीमा पे आ जाएगा। सुदूर संवेदन प्रतिविधियों के प्रयोग से नए नए क्षेत्रों में खनिज विक्षेपों को पाए जाने की संभावना की पहचान भी की जा सकी है। यानी एक जो है खनिज के जगह दूसरा खनिज ले जा ले लेने की प्रावधान जो है बनाई गई है, जिससे जो है कुछ खनिजों की जो है उम्र को बढ़ाई जा सकती है, उसकी उपयोगिता को जो है अलग बनाई जा सकती है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात आता है पुनर्द्वार की विधि जो कि ज़रूरी है। अगला जो है हमारे समक्ष पुण्य चक्रण। देखिए पुण्य चक्रण अत्यंत महत्वपूर्ण है। कहते हैं पुण्य चक्रण का मतलब होता है कि दोबारा से उसको उपयोग के लायक बनाना, यानी रीयूज। तो कहते हैं खनिजों का अगर आप भविष्य के लिए बचाना चाहते हो तो पुण्य उपयोग करना भी सीखना पड़ेगा। और पुण्य उपयोग का अर्थ यही होता है कि कोई भी चीज़ आप जो फेंकते हो उसको ऐसे बना दो, सजावट में बना दो, ऐसे कुछ चीज़ में रख दो। जैसे आप देखते हो कि पुराने कपड़े होते हैं तो पुराने कपड़े को हम क्या करते हैं, पुराने कपड़े को जो है पिल्लो बना लेते हैं, तकिया बना लेते हैं। तो ऐसा ही आपको करना पड़ेगा कि वो चीज़ों का जो है वेस्टिंग ना हो सके। जैसे बोतल होता है तो बोतलों को आप क्या कर सकते हो, उसमें कुछ फूल पौधों को जो है रख सकते हो, चाहे किसी दूसरे वस्तु रखने के लिए उपयोग कर सकते हो। तो ये होता है पुण्य चक्रण। अगर मान लीजिए हमें किसी चीज़ को खरीदना है और वही बोतल का आप प्रयोग कर लेते हो, दूसरे सामान जो है खरीदारी में नहीं आएगी और वो जो रहेगा बचा रहेगा, स्टोर रहेगा। तो इन चीज़ों के ऊपर ध्यान देने की बहुत काफ़ी आवश्यक ज़रूरी है। यहाँ पर शब्दों के ज्ञान के रूप में देखा जाए तो पुण्य चक्रण जो है इस प्रक्रिया के तरपत्ते यही होता है, यानी अर्थ यही होता है कि उत्पादन प्रक्रिया में खनिजों को पुण्य उपयोग से है। यथा अनुपयोगी कागज, छः चिथड़े, उपयोग की हुई बोतल, टीन, प्लास्टिक के कचरे का पुण्य चक्रण कर कागज या समाचार पत्र के कागज, प्लास्टिक व कांच के बर्तन डिब्बा बनाने के लिए जो है टन आदि का उत्पादन भी किया जा सकता है। सबसे अच्छा एग्जाम्पल आपको पता ही है कि समाचार पत्र सबसे अच्छा एग्जाम्पल है। समाचार पत्र के देखिए कितना उपयोग किया जाता है। समाचार भी हम पढ़ते हैं, उसका दोबारा से उपयोग भी हो जाता है। इससे कई वस्तुएँ जो है थैले बनाने के लिए उपयोग किया जाता है और ये जो है नष्ट भी हो जाता है। तो कहते हैं समाचार जो पत्र होते हैं, कागज़ जो होते हैं, बहुत काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं हर कार्य के लिए। यह प्रक्रिया जल एवं विद्युत की खपत को प्रभावी तरीके से कम करती है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है कि यह प्रक्रिया जो है जल एवं विद्युत की खपत को जो है काफ़ी प्रभावी तरीके से कम करती है। ऐसे कदम वन संपदा के कम होने की प्रक्रिया को धीमा भी कर सकते हैं। तो ऐसे कदम ज़रूरी है उठाना, क्योंकि इससे जो है कदम वन संपदाओं कम होने की प्रक्रिया को धीमी कर सकती है। क्योंकि आपको पता ही है कि हमारे जो है अर्थ पे जो है जहाँ भारत में जो देखा जाए तो वन जो है जीवन बहुत ही कम है, तैंतीस प्रतिशत होना चाहिए, लेकिन सिर्फ अभी के समय बीस प्रतिशत ही जो है वन शेष रह गया है। तो इसका मतलब है कि हमारे बहुत ही जो है संकट के समय से हम गुजर रहे हैं। तो ऐसे कदम, अगर ऐसा कदम उठाया जाए, पुण्य चक्रण की विधि अपनाया जाए, तो जनरल सी बात है कि हम आने वाले समय में जो है वनों का जो है उपयोग भली भांति कर सकते हैं। तो पुण्य चक्रण के अंतर्गत जो है वनों की सुरक्षा होना एक स्वाभाविक बात निश्चित करता है। पुरानी मशीनों, वाहनों, औद्योगिक उपकरणों का उपयोग के बाद इन्हें जो है काष्ठ एवं लोहे में परिवर्तन कर इनमें नए उत्पाद बनाए जा सकते हैं। तो ये पुण्य चक्रण की विधि जो है काफ़ी महत्वपूर्ण है, जिसको अपनाना चाहिए और सरकार को इस बात पे जो है प्रोत्साहित करने की आवश्यकता है।
उसके पश्चात आता है प्रतिस्थापन। प्रतिस्थापन देखिए क्या कहता है, प्रौद्योगिकी के बढ़ते विचार से जो है तथा नए जरूरतों को बढ़ाने से खनिजों के उपयोग में कई परिवर्तन आए हैं, जैसे पेट्रो रासायनिक उद्योगों से उत्पन्न जो है प्लास्टिक ने पारंपरिक पीतल या मिट्टी के घरों को जो है प्रतिस्थापित कर अपनी जगह बना ली है। यहाँ तक कि वो जो है ऑटोमोबाइल उद्योग में कार स्कूटर के ढांचों में जो है प्रयुक्त इस्पात की जगह प्लास्टिक ने ले रखी है। तांबे की पाइप की जगह जो है प्लास्टिक पाइप उपयोग में आने लगी है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात को दर्शाया गया है। ठीक है, कहते हैं आज बहुत चीज़ों ने जो है एक दूसरे की जगह ले लिया है, जिसे कई मानने में जो है प्राकृतिक जो सुरक्षा हो सकती है। उसके पश्चात आता है अधिक कौशल युक्त उपयोग, यानी ये भी बहुत ज़रूरी है, कोई भी वस्तु का जो है अधिक कौशल युक्त प्रयोग करने की आवश्यकता होती है। खनिजों को लंबी अवधि तक जो संरक्षण रखने से खनिजों को अधिक कौशल युक्त उपयोग बहुत ही जो है मददगार साबित हुए हैं। कहते हैं इसे आजकल जो है खनिज संसाधनों का बड़ी कुशलता से उपयोग होने लग गया है। बतौर उदाहरण आज जो है बाजार में ज़्यादा शक्तिशाली इंजीनियरिंग तथा जो है निर्माण प्रक्रिया में मोटर गाड़ी अधिक क्षमता एवं गति वाली मिलने लग गई है। तो इसमें कोई दो राय नहीं है, कुछ चेंजेस तो ज़रूर देखने को हमें मिला है जहाँ पर जो है अधिक कौशल युक्त जो है संसाधनों का उपयोग किया जा रहा है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है।